हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके ही अपने YouTube channel U P S C academy में। तो आज की जो वीडियो है हमारी वो A M U previous year question paper जो दो हज़ार इक्कीस और बाईस का जो बीए ऑनर्स का पेपर है उसको हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो के अंदर। और यहाँ पर जो है इस वीडियो के अंदर जो है जो भी हमारा इस साल का पेपर है उसको हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो इसमें सबसे पहले आपको ये जानना ज़रूरी है कि सिलेबस क्या है। जो आप एंट्रेंस एग्ज़ाम दोगे उस एंट्रेंस एग्ज़ाम का सिलेबस क्या होगा, तो सिलेबस को हम जान लेते हैं। तो अगर हम amu के बीए की बात करें, क्योंकि हर यूनिवर्सिटी का अपना अपना सिलेबस होता है, तो यहाँ पर जो है वन टू थ्री और फोर टॉपिक पर यहाँ पर क्वेश्चन आते हैं। पहला क्या है आपका इंग्लिश, जो पच्चीस मार्क्स का होगा। Indo Islamic culture and Aligarh movement, ये पच्चीस मार्क्स का है। General awareness and current affairs, ये भी चालीस मार्क्स का है जो सबसे ज़्यादा है, और टेन मार्क्स का आपका रीजनिंग का आता है। तो ये आपका एक पर्टिकुलर सेट है। आप बीए का को बीए ऑनर्स का एक ही पेपर होता है, चाहे आप ज्योग्राफी के लिए दें, चाहे आप हिस्ट्री के लिए दें, चाहे इंग्लिश के लिए दें, चाहे आप सोशलॉजी, साइकोलॉजी, जिस जिस कोर्स के लिए भी आप मतलब जिस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए भी आप अप्लाई कर रहे हैं बीए का पेपर, बीए एंट्रेंस एग्जाम के लिए आपको एक ही पेपर देना है। काउंसलिंग के टाइम पे वहाँ पर वो लोग जो है वो सबको मतलब नंबर के हिसाब से आपको मिल जाता है, ठीक है। जैसे और एंट्रेंस और जैसे मैं जामिया की बात करूँ तो वहाँ पर हिस्ट्री के लिए अलग होगा, सोशोलॉजी के लिए अलग होगा, ज्योग्राफी के लिए अलग होता है, तो उसके लिए अलग अलग होते हैं, ठीक है। यहाँ पर टोटल ये हंड्रेड क्वेश्चंस आपके आएंगे, हंड्रेड क्वेश्चंस, और ये हंड्रेड क्वेश्चंस हंड्रेड मार्क्स के यहाँ पर होंगे, ठीक है। यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग भी है, तो ये चीज़ आपको जानना ज़रूरी है। और अगर आपका क्वेश्चन सही होता है तो आपको वन मार्क्स यहाँ पर मिलेंगे। नेगेटिव मार्किंग के डिसएडवांटेज ये कि आपको तुक्का नहीं मारना है, तो वही क्वेश्चन करें जो आपको आते हैं, अदरवाइज आप छोड़ दें, या फिर जिसमें आप फिफ्टी फिफ्टी हो तो उनको लगा के आए, अदरवाइज आप नहीं लगा के आए। ये आपका पेपर सीरीज बी है हमारी इस साल की। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो देखो, क्योंकि हंड्रेड क्वेश्चन है और मैं हंड्रेड क्वेश्चन को पढ़ने बैठूँ और उनके आंसर को आपको बताना समझूँ तो आप फिर इसमें लग जाएगा डेढ़ दो घंटे, ठीक है। तो उतना तो पॉसिबल नहीं, तो मैं फटाफट आपको जो आंसर्स हैं उनको मैं जो है आपको बता दूंगा यहाँ पर। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन कह रहे हैं कि आपको मोस्ट सुटेबल पैसिव फॉर्म बताना है। ये जो है वो एक्टिव फॉर्म दी, उसका पैसिव फॉर्म, तो उसका आंसर हो जाएगा सी। सेकंड का आंसर भी आपका क्या होगा, सी होगा। तो आप वीडियो पॉज करें और अपने हिसाब से इसको सॉल्व करें, फिर आंसर चेक करें अपना, ठीक है। तो लास्ट नाइन ईयर्स के पेपर जो है मैं बना रहा हूँ, टू थाउजेंड थर्टीन का आपको मिल गया होगा, फोर्टीन का आपको, फिफ्टीन सिक्सटीन से लेके ये लास्ट है, ठीक है, अभी तक के हिसाब से। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहे हैं, इसका आंसर हमारा हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर ए होगा। क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा, फोर का आंसर यहाँ बी होगा। और अगर आपको कोई डाउट आ रहा है कि ये क्वेश्चन आपको समझ नहीं, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख दें। जब यहाँ पर बहुत सारे कमेंट हो जाएंगे, मुझे लगेगा कि हाँ यहाँ पर दस बारह क्वेश्चन से ज़्यादा के डाउट हो गए, तो मैं इस पर रिलेटेड एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा आपके लिए। क्वेश्चन नंबर फाइव देखें तो फाइव का आंसर ए हो जाएगा, सिक्स का आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा। सेवन्थ क्वेश्चन की बात करें तो सेवन्थ क्वेश्चन हमारा है रीअरेंज करना है आपको, तो इसका आंसर आपका डी हो जाएगा। एक मिनट, इसका आंसर क्या हो जाएगा आपका डी हो जाएगा। और एट एट की बात करें तो एट देखें तो एट का आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। नाइन का आंसर हमारा क्या हो रहा है, ये नाइन का आंसर हमारा सी हो जाएगा, ठीक है। और टेन का देखें तो टेन का हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी। इलेवन का आंसर हमारा इलेवन का आंसर, एक मिनट इसको माउस से ही जो है वो स्क्रॉल डाउन करते हैं, ठीक है। तो इलेवन का यहाँ पर हो जाएगा आपका आंसर डी हो जाएगा। चलिए अब करते हैं तो ट्वेल्व का आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ट्वेल्व का आंसर हमारा बी हो जाएगा। अब चलते हैं थर्टीन, तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का यहाँ आंसर ए है। Fourteen fill in the blanks करना है, इसका आंसर आपका ए हो जाएगा। फिफ्टीन का अगर हम आंसर की बात करें तो फिफ्टीन का आंसर हमारा सी होगा। सिक्सटीन सिक्सटीन आपका क्या है, एक पैराग्राफ दिया है, कंप्रहेंशन है, और इसमें आपको ये आंसर देने हैं। तो कह रहे हैं the opposite of virtue, virtue का अपोजिट होगा वाइस, ठीक है, आंसर सी होगा। सेवनटीन का आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा। ये जितने भी मैं आंसर आपको दे रहा हूँ ये सारे आंसर जो O M R sheet officially जो डिक्लेयर होती है उसके हिसाब से दे रहा हूँ। हो सकता है कि यहाँ पर एक दो क्वेश्चन का आंसर गलत हो, ओ एम आर में भी चैलेंजेस होते हैं हर साल, ठीक है। तो उसको आप अपने हिसाब से सही कर लें या उसका आप कमेंट बॉक्स में मुझे रिप्लाई कर दें, मैं उसका आंसर आपको बता दूंगा, ठीक है। एटीन का यहाँ पर जो है वो करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो बी हो जाएगा। नाइनटीन का करेक्ट आंसर यहाँ पर बी है। ट्वेंटी का जो है वो करेक्ट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा। ट्वेंटी वन आपको रिप्लेस करना है अंडरलाइन वर्ड को, तो इसका आंसर हो जाएगा B. Twenty two fill in the blanks करना है तो उसका आंसर हो जाएगा B. Twenty three twenty three का आंसर यहाँ पर जो है वो डी हो जाएगा, the space. Twenty four fill in the blanks ये फिर आ गया तो इसका आंसर ए हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव आपको करेक्ट वर्ड पिक करना है यहाँ से, तो यह इसका आंसर ए हो जाएगा, I hadn't eaten, ठीक है। अब हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, तो इसका आंसर डी हो जाएगा, Mohalla clinic are primarily health centres in Delhi, ठीक है। अब यहाँ पर ट्वेंटी सेवन का देखें तो twenty seven who wrote Wings of Fire, तो डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम ने इसको लिखा, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। ट्वेंटी एट ट्वेंटी एट का आंसर होगा एन एम जोशी को आंसर नंबर मतलब option number D. Twenty nine देखें तो ट्वेंटी नाइन का यहाँ करेक्ट आंसर बी होगा, Operation Clean Art is related to protection of mangoes, ठीक है। अब यहाँ पर थर्टी देखें तो थर्टी जो है वो उसका आंसर डी हो जाएगा, सैमसंग स्टार लैब्स।
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से रिलेटेड है। The capital of Nigeria यहाँ पर अंबुजा अबुजा है, ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा। थर्टी टू का जो करेक्ट आंसर होगा वो इंडिविजुअलिज्म, मतलब सी करेक्ट आंसर है। थर्टी थ्री का भी यहाँ पर क्या आंसर है, सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब हम आगे बात करते हैं थर्टी फोर की, तो thirty four Europeans who came first to India were Portuguese. तो सबसे पहले कौन आए थे, पुर्तगाली आए थे यहाँ पर, ठीक है, पुर्तगीज। तो यहाँ पर थर्टी फाइव का आंसर जो है वो यहाँ बी हो जाएगा। थर्टी सिक्स का आंसर यहाँ पर ए होगा। Thirty seven Ashoka's inscription are in Prakrit language, तो प्राकृत जो लैंग्वेज है उसके अंदर इंस्क्रिप्शन को लिखा गया था अशोका के, ठीक है। यहाँ पर थर्टी एट देखें तो थर्टी एट का आंसर जो है वो क्या है, सी है, फिजिशियन। थर्टी नाइन का जो आंसर है वो आपका हो जाएगा ए, नेशनल हेरिटेज। फोर्टी का जो आंसर हो जाएगा वो यहाँ पर बी होगा, सैयद अहमद खान। मतलब the journal Tehzeeb ul Akhlaq was started by, किसने स्टार्ट की थी, सैयद अहमद खान साहब ने, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। फोर्टी वन का यहाँ पर आंसर जो है वो आपका सी हो जाएगा। फोर्टी टू का करेक्ट आंसर जो होगा वो ए होगा। फोर्टी थ्री का करेक्ट आंसर यहाँ पर ए है। फोर्टी फोर का यहाँ पर आंसर हो जाएगा बी। फोर्टी फोर क्या, the climate of India can be broadly described as tropical monsoon type. तो इंडिया का जो क्लाइमेट है वो ट्रॉपिकली मानसून टाइप का होता है। जब आप ज्योग्राफी के अंदर पढ़ेंगे तो ये चीजें ज्योग्राफी का पार्ट है, ठीक है। फोर्टी फाइव का आंसर यहाँ पर डी होगा, एंथ्रासाइट। फोर्टी सिक्स का यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, यहाँ पर डी हो जाएगा। टू थाउजेंड नाइनटीन की बात कर रहे हैं, two thousand nineteen World Health Organization W H O ने जो most populated city in the world जो है वो किसको दिया, कानपुर को, ठीक है। लोनार लेक is in, तो ये हो जाएगा महाराष्ट्र के अंदर, बी इसका करेक्ट आंसर है। फोर्टी एट का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। फोर्टी नाइन का अगर हम करेक्ट आंसर की बात करें तो यहाँ पर भी ये बी हो जाएगा। फिफ्टी का करेक्ट आंसर सी है। फिफ्टी वन का करेक्ट आंसर डी है। फिफ्टी वन का फिफ्टी वन का करेक्ट आंसर डी हो गया। फिफ्टी टू का करेक्ट आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा, सिक्किम। फिफ्टी थ्री का करेक्ट आंसर जो है वो सी, आमिर खुसरो सरोद। तो यहाँ पर फिफ्टी फोर देखो, the institution of Panchayati Raj received constitutional guarantee status and legitimacy by seventy third constitutional amendment act nineteen ninety two के अंदर ये इसको जो है वो लेजिटिमेसी मिली, गारंटी स्टेटस मिला कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर। Fifty five who was the chairman of fundamental rights sub committee, तो यहाँ पर जो है वो आपको आंसर यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ पर डी आंसर हो जाएगा। फिफ्टी सिक्स का आंसर आपका सी होगा। फिफ्टी सेवन का आंसर जो है वो आपका आर्टिकल फिफ्टी वन ए।
ठीक है। The article of the constitution deals with the fundamental duty, तो इक्यावन ए जो है article fifty one A deals with the fundamental duty, इसका आंसर डी हो जाएगा। अट्ठावन का करेक्ट आंसर यहाँ पर सी होगा, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। उनसठ का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। साठ का करेक्ट आंसर स्टैगफ्लेशन की बात करें, इकोनॉमिक्स का टर्म है ये आपका क्या है, डी इसका आंसर हो जाएगा, इन्फ्लेशन विद डिप्रेशन, स्टैगफ्लेशन कहते हैं, ठीक है। उसको शॉर्ट फॉर्म में ये लिखा, मतलब उसका डिस्क्राइब कर रखा है स्टैगफ्लेशन क्या होता है। इकसठ में अगर जाएं तो उसका आंसर आपका इकसठ का आंसर यहाँ पर ए होगा। अब यहाँ पर अगर बासठ की आप बात करें तो इसका आंसर बी हो जाएगा। तिरसठ का आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा। चौंसठ का करेक्ट आंसर यहाँ पर बी होगा, जुडिशियल एक्टिविज्म जिसको बोलते हैं P I L. Public interest litigation may be linked with judicial activism. Sixty five का आंसर यहाँ पर क्या है, बी है। Which famous Reuters photo journalist was recently killed Afghanistan, तो काफी न्यूज में भी रहते, दानिश सिद्दीकी। छियासठ का करेक्ट आंसर जो है वो आपका बी है। अब देखो यहाँ से ये पार्ट आ जाएगा आपका रीजनिंग का, तो अगर रीजनिंग वाले पार्ट में अगर आपको कोई दिक्कत हो रही है तो आप क्या करें, कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर लिखें। अगर आपके कमेंट जो है वो सफिशिएंट होंगे then मैं सेपरेट वीडियो जरूर बना दूंगा। और इस वीडियो को आप लाइक भी करते रहें, जितना ज़्यादा लाइक करोगे उतने ज़्यादा स्टूडेंट के पास ये वीडियो जाएगी, तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए नेक्स्ट वीडियो देखते हैं। तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन हमारा नेक्स्ट इस वीडियो का जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है आपका सिक्सटी सेवन का आंसर जो हो जाएगा वो बी हो जाएगा। सिक्सटी एट का आंसर हमारा बी है। सिक्सटी नाइन का आंसर बी है। अगर इसमें आप अगर मुझे दस क्वेश्चन ऐसे दे देंगे जिसमें आपको दिक्कत आ रही है तो मैं ज़रूर वीडियो बनाऊंगा। अगर कमेंट ज़्यादा आते हैं तब भी मैं वीडियो बना दूंगा, लेकिन कमेंट ज़रूरी है, आप रिस्पॉन्स नहीं करोगे तो फिर वीडियो मैं नहीं बना पाऊंगा। सेवेंटी का जो है करेक्ट आंसर जो है वो बी है। सेवेंटी वन का करेक्ट आंसर जो है बी है। सेवेंटी टू का करेक्ट आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा। सेवेंटी थ्री का करेक्ट आंसर यहाँ पर सी है। सेवेंटी फोर का करेक्ट आंसर जो है बी है। अगर आप इन क्वेश्चन कर रहे हैं तो उसको वीडियो को पॉज कर लें, फिर उसको करें, फिर आप आंसर चेक करें। सेवेंटी फाइव का करेक्ट आंसर यहाँ पर बी होगा। सेवेंटी सिक्स का करेक्ट आंसर यहाँ पर डी हो जाएगा। सेवेंटी सेवन का करेक्ट आंसर बी, सेवेंटी एट का करेक्ट आंसर जो है वो बी होगा। सेवेंटी नाइन का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। सेवेंटी सॉरी एट्टी का करेक्ट आंसर यहाँ पर ए है, मोहम्मद बिन तुगलक। एट्टी वन का करेक्ट आंसर यहाँ क्या हो जाएगा, डी, स्लैब डायनेस्टी, ठीक है। देखो ये जो है वो दो हजार तेरह चौदह में भी इस तरह का क्वेश्चन आया, ठीक है। तो बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आपको रिपीट करेंगे। एट्टी टू का आंसर जो हो जाएगा वो डी हो जाएगा, Allama Muhammad Iqbal family originally hails from. तो जो अल्लामा इकबाल की बात हम करते हैं तो अल्लामा इकबाल जो है वो कहाँ से, उनकी जो ओरिजिनल फैमिली वो कश्मीर से बिलोंग करती थी। एटी टू का आंसर डी हो जाएगा। एटी थ्री का आंसर यहाँ पर बी है। The real name of the Mujaddid Alf Thani was Ahmad, ठीक है, मतलब एटी थ्री का बी है। एटी फोर का ए करेक्ट आंसर है। एटी फाइव का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो बी हो जाएगा। एटी सिक्स का करेक्ट आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा। एटी सेवन का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। एटी एट का जो करेक्ट आंसर है वो क्या है, डी, शाह वलीउल्लाह, ठीक है। एटी नाइन का यहाँ पर करेक्ट आंसर जो है वो ए है। नाइन्टी का यहाँ पर करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। The Quwwat al Islam mosque at Delhi was built by Qutubuddin Aibak, इसका करेक्ट आंसर, ठीक है। Ninety one the tomb of Sheikh Salim Chishti is situated in, तो इसका आंसर है सी, फतेहपुर सीकरी। नाइन्टी टू का आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा। नाइन्टी थ्री का करेक्ट आंसर जो है वो आपका डी है। नाइन्टी फोर का करेक्ट आंसर यहाँ पर बी हो जाएगा। नाइन्टी फाइव का करेक्ट आंसर यहाँ पर ए है। नाइन्टी सिक्स का करेक्ट आंसर यहाँ ए है। नाइन्टी सेवन का भी करेक्ट आंसर यहाँ पर ए हो जाएगा, ठीक है। नाइन्टी नाइन का यहाँ पर the author of Hayat Javed is Maulana Altaf Hussain, इसका करेक्ट आंसर है, मतलब सी इसका करेक्ट आंसर होगा। Ninety nine Chirag Dehlvi is real name, तो चिराग देहलवी का जो रियल नेम है वो क्या है, नसीरुद्दीन, मतलब सी जो है वो करेक्ट आंसर है। एंड the last question हमारा जो होगा वो हो जाएगा hundred, the real name of Viqarul Mulk is Mushtaq Hussain, तो इसका आंसर क्या है, बी है। I hope कि आपको पूरा वीडियो पसंद आया होगा। देखिए आप इसको कैसे करें, जैसे जैसे मैंने सारी वीडियो बनाई तो Previous Year Question पेपर ज़रूर लगा लें। जो मैंने जो मैंने बुक बताई है वो सारी चीज़ें आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप उसके थ्रू जाके देख सकते हैं। I hope कि आपको ये पूरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो इसको लाइक ज़रूर करिएगा दोस्तों। लाइक करने से क्या होगा, एक तो मुझे मोटिवेशन मिलेगा ही मिलेगा, साथ में ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट के पास जाएगी। मुझे लगेगा कि आपने जो मैंने मेहनत की, जो मैंने वीडियो बनाई उसको आपने पसंद किया। नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय हिंद। I am Ateek Ahmed signing off.